हाय एवरीवन, क्या हाल चाल है दोस्तों? सर सब बढ़िया, सब मजे में। उम्मीद करता हूं जून 2024 में बैठने वाले बच्चों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। कई बार स्टूडेंट्स फोन करते हैं, सर हम एक रोड मैप फॉलो तो कर रहे हैं पर ये सही है कि नहीं, हमारा इस टाइम पे फोकस किस जगह पर होना चाहिए, अभी हमें कैसे प्रोसीड करना चाहिए। मैं आपको सिर्फ तीन बुलेट पॉइंट्स पे दोस्तों मैं आपको बहुत ही पावरफुल एक रोड मैप देने वाला हूं। आपको इसमें यह देखना है कि आप अब सही टाइम पे आप सही चीज कर रहे हैं कि नहीं। हर वो बच्चा जो अभी जीरो पे खड़ा है, जो 50% तैयारी पे है, जिसकी 100% तैयारी हो गई है, मैं उन तीनों बच्चों को एड्रेस करने वाला हूं। तो, तो आज का दिन है वो ग्रीन बॉक्स जो आपको दिख रहा है, और ये है आपका लाल कलर का आपका एग्जाम दिन दोस्तों, that is twenty of June से आपके पेपर शुरू कर रहे हैं। दोस्तों अब हमारे हमने पूरे अपने एक महीने को, लगभग हमारे पास 25 से 30 डेज है, और हमने इसको तीन भाग में बांटा है। तो देखिए तीन भाग में सबसे पहला भाग आता है दोस्तों आपका, जो कि अभी समय चल रहा है। सर हमारे ये नेक्स्ट सेवन टू टेन days हमारा फोकस कहां पर होना चाहिए ये मैं आपको बताने वाला हूं। तो नेक्स्ट सेवन टू टेन days मैं चाहूंगा यदि किसी भी बच्चे का बैकलॉग बचा है तो मेक श्योर कि आप अभी अपना बैकलॉग कवर कर लें। जब आप बैकलॉग कवर कर रहे हैं तो आप ये देखिए क्या बहुत मेजर बैकलॉग्स बचे हैं, क्या पांच पांच छह छह बड़े बड़े चैप्टर्स बचे हैं। गाइस अभी आपके सात से आठ दस दिन वो हैं जिसमें आप अपने बैकलॉग्स कवर कर सकते हैं। लेकिन यदि एक बार ये समय निकल गया और आप सोच रहे हैं मैं जून के महीने में बैकलॉग्स करूंगा, तो सडनली आपको एक ऐसा प्रेशर फील होगा जब आप अपने बैकलॉग्स को कवर नहीं कर पाएंगे। आपको बाकी सब्जेक्ट्स का टेंशन, यार जो मैं कर दिया उतना ही रखूं क्या, जो नहीं किया छोड़ दूं क्या, ऐसे टेंशन सताएंगे। लेकिन अभी भी आपके पास ये महीने के सात से लेकर के दस दिन ऐसे हैं जिसमें आप दिन और रात एक करके कोई भी बड़ा चैप्टर आपका बैकअप बचा है तो कवर कर लीजिए। ये वो बच्चे हो गए जिन्होंने अभी बहुत ज्यादा तैयारी कम करी है। वो बच्चे जिनका बैकलॉग का ज्यादा प्रेशर नहीं है, दो तीन छोटे छोटे chapter, ratio, proportion, logarithm, sets, या तो एलआर का कोई चैप्टर, या तो भाई स्टैट्स की कोई theory, statistical description of data, ऐसे कुछ चैप्टर्स रह गए जिसे मेजर कोई चैप्टर नहीं आते। तो मैं कहूंगा आप अभी से अपने थोड़ा थोड़ा बैकलॉग के साथ आप बड़े चैप्टर्स के रिविजन पे फोकस करिए। जिन बच्चों को बैकलॉग्स का एक थोड़ा बहुत नहीं पर अच्छा खासा प्रेशर है, 20-30% सिलेबस बचा है, आप अपने बैकलॉग के साथ छोटे छोटे चैप्टर्स को रिवाइज करते चलिए, ताकि जून के महीने में यदि आपको रिवीजन का टेंशन आया भी तो इजी चैप्टर्स का टेंशन नहीं रहेगा। जो आपने हाल फिलहाल में बैकअप कवर किया उसका रिवीजन आप जून के महीने में डाल सकते हैं। तो यदि मैं अभी बात करूं, this is the right time, यदि आपको लेक्चर्स देखने हैं तो ये लास्ट है, इसके बाद आपको बार बार लेक्चर्स वगैरह पे नहीं जाना। जितना ज्यादा आप सेल्फ स्टडी करेंगे उतना अच्छा रिजल्ट आपका आएगा। Maths is all about the practice. एक समय के बाद, एक लेक्चर्स करने के बाद आपको अपनी प्रैक्टिस करनी है, आपको अपने पन्ने पलटने हैं, तब जाके आपका कॉन्फिडेंस हासिल होगा। सो गाइस इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की बात करें तो कौन कौन से चैप्टर्स हो गए? Mathematics of finance, sequence and series, permutation, combination, पूरा एलआर इंपॉर्टेंट हो गया। Statistical description of data easy है पर वेटेज ज्यादा है। Measures of central tendency and dispersion, regression analysis, probability, बड़ा चैप्टर जिसको कवर करने में बहुत समय लग जाएगा, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है अभी। वो चैप्टर जिसका वेटेज बहुत ज्यादा है, भले छोटा हो, कवर करने में कम कम टाइम लगे, पर क्या वो वेटेज वाले चैप्टर्स आपके हो गए हैं, आपको ये चीजों को मेक श्योर करना है आज के नेक्स्ट सेवन टू एट डेज में। अब दोस्तों चल सकते हैं सेकंड पड़ाव पे। दोस्तों हमारा ये हमारा सेंटर पे आ गया हमारे जर्नी के, ठीक है। ये फर्स्ट वीक ऑफ, हम लोग जून के फर्स्ट वीक पर खड़े हैं दोस्तों। अब आपको फोकस करना है मल्टीपल रिविजन्स पे। आपका बैकलॉग का टेंशन खत्म है मान के चलता हूं मैं। अब आपको कोशिश करना मल्टीपल रिविजन। यहाँ पे जो बच्चे गलतियां करते हैं, सबसे पहली बात आपको क्वेश्चंस को, बुक को चेंज नहीं करना। जो क्वेश्चन बैंक, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपने अब तक किए आपको वो करना है। और यहाँ पर आप कोशिश करिए इस मुकाम पर जब ये पॉइंट खड़ा आपका, तब आप जितने नए चैप्टर्स कर चुके हो उनकी थोड़ी एडिशनल प्रैक्टिस आप कर लो, आपका कॉन्फिडेंस पक्का हो जाएगा। इन दिनों पे आपको एमटीपीस कर सकते हो, आप कुछ नए क्वेश्चंस बैंक उठा सकते हो, जैसे सुपर हंड्रेड, थ्री हंड्रेड क्वेश्चंस, जो मैं आपको ए के फोर्टी सेवन सीरीज इस बार आपको देने वाला हूं एक जून से। एक जून से दोस्तों हमारी ए के फोर्टी सेवन की सीरीज शुरू होगी, जहां पे मैं आपको सुपर थ्री हंड्रेड क्वेश्चंस करवाने वाला हूं बहुत ही पावरफुल तरीके से। और ये वो वीक है जब आपको स्टैटिस्टिक्स की कोई भी थ्योरी पार्ट पे अभी इतना टेंशन ना ले, अभी अपना बैकलॉग कवर करें। ये सही वक्त रहेगा जब मैं आपको स्टैट्स की थ्योरी भी यूट्यूब पे मैं रिविजन करवाऊंगा। यदि आप कर सकते हैं तो कर लीजिए, वरना मैं सारी कंप्लीट थ्योरी में यहाँ पर डिस्कस करूंगा दो ढाई घंटे के अंदर। So don't worry, leave this to me, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट वीक का टारगेट, स्टैट्स की थ्योरी का सही वक्त है ये। अब दोस्तों आ चुके हैं हम तीसरे पड़ाव पे, लेकिन याद रखिए ये वीक सबसे इंपॉर्टेंट वीक है। सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स का रिवीजन आपको यहीं पे करना है, ठीक है ना। ये नहीं सोचना कि मैं एग्जाम के दो दिन पहले कर लूंगा, मैं ग्यारह से पच्चीस कर लूंगा। खत्म करो तो खत्म करो। दस तारीख आपको लास्ट डेट रखनी है। दस जून के बाद मेरा अच्छा खासा एक रिविजन हो चुका है, अच्छे खासे प्रैक्टिस हो चुकी है, एमटीपीस मैंने सॉल्व कर चुकी है। अब बात आते हैं दोस्तों, यदि किसी बच्चे ने मान लो अभी एमटीपी नहीं कर पा रहा है तो आप प्रेशर मत लो। यदि आपको लग रहा है अभी एमटीपी इंस्टीट्यूट की आ रही है पर मेरी उतनी तैयारी नहीं है कि मैं पेपर दे पाऊं, तो गाइस आप सारे एमटीपीस को अपने थर्ड मुकाम पर डाल दीजिए। और जो बच्चे अभी एमटीपीस को दे रहे हैं उन्हें भी दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा टेस्ट पेपर्स आपको यहाँ पे देने चाहिए, आपको मल्टीपल टेस्ट पेपर्स देने चाहिए। और ये वक्त है दोस्तों जहां पे आपको लॉजिकल रीजनिंग के थोड़े advance questions, pointing towards a photograph, direction sense के लंबे वाले क्वेश्चंस, गाइस नंबर्स जैसे कुछ इंपॉर्टेंट कैटेगरीज, आपको सारे टफ टफ पूरा पार्ट एलआर का आपको यहाँ पे एक बार और प्रैक्टिस करके खत्म कर देना चाहिए, ताकि लॉ का जब पेपर आप दे करके आएंगे तो आपको ये प्रेशर नहीं होना चाहिए कि मुझे अभी भी कुछ रिविजन करना बाकी है, मुझे अभी भी एलआर पढ़ना है। तो आप एलआर से अपने आप को इसी दिन फ्री कर लीजिए कि यदि अब एग्जाम के टाइम पे मैं एलआर ज्यादा नहीं भी देख पाया तो भी चल जाएगा। दोस्तों ये तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, मुझे लगता है आपको ये तीन चरण में अपने अपने नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव डेज को बांटना चाहिए और आपको इस तरीके से अपने टारगेट्स को अचीव करना चाहिए। यदि आप ये चाहते हैं कि मैं आपको टारगेट्स दूं तो गाइस आप कमेंट करिए sir give us the target, we need target. जब आपको टारगेट वर्ड कमेंट करना है कमेंट बॉक्स पे, और मैं आपको एक टारगेट्स भी दिया करूंगा। मेरे कम्युनिटी ब्लॉग पे आपको डेली का टारगेट आ जाया करेगा कि आपको कितना कितना पढ़ना है। इसके लिए आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है और दोस्तों कमेंट करना है टारगेट। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये रोड मैप से थोड़ी क्लैरिटी मिली होगी। दूसरी बात मैं कहूंगा दोस्तों, आप बहुत टेंशन लेके पढ़ाई मत करिए, बहुत डर डर के प्रेशर में पढ़ाई करने जाओगे ना, कुछ भी अचीव नहीं कर पाओगे।
Stay calm. आपने जो टॉप टेन चैप्टर्स भी कर लिए अच्छे से, टॉप फिफ्टीन चैप्टर्स भी कर लिए, चलेगा। दो तीन चैप्टर्स छूट गए उसकी वजह से अपनी पूरी मेहनत को स्क्रैप मत करो। दो तीन चैप्टर छूट गए वो आपको फेल नहीं कर सकते। थोड़े बहुत आपके हो सकता है आप ज्यादा नंबर लाते हो, थोड़े कम लाओगे, पर पास हो जाओगे। तो स्मार्ट वर्क करने का वक्त है, हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क बहुत इंपॉर्टेंट है। वेटेज कम है पर पढ़ने में टाइम लगने वाला है, ऐसे चैप्टर्स बचे हैं, डोंट वरी गाइस, छोड़ दो, है ना। यदि अभी सेवन टू टेन डेज में होता है तो बहुत अच्छी बात है, इनकॉर्पोरेट करो। बहुत ज़्यादा मेजर टफ चैप्टर्स बचे हैं, कुछ चीज़ें छूटने वाली हैं, डोंट वरी गाइस, वो आपको फेल नहीं कर सकती। पर जो पढ़ रहे हो क्वालिटी पे फोकस करो, क्वांटिटी पे फोकस करने का वक्त अब नहीं है दोस्तों। कोशिश करो जो करो अच्छा करो, कोई भी चीज़ करते हो ये मेक श्योर करो अच्छे खासे लूप होल्स कवर करो उसको, and guys you will feel confident. उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये रोड मैप से आपको काफ़ी क्लैरिटी मिली होगी कि हमें कौन से डेट्स पे हमें कैसे कैसे हमें फॉलो करना है। तो guys this is your maths buddy Aman Khedia, मिलते हैं दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।